बड़ी पुरानी कहावत है करम में लिख्या कंकर तो क्या करेंगे सिवसंकर पाकिस्तान के साथ वैसा ही है पाकिस्तान ने वो गलती की है जिसे सुनकर आप कहेंगे कोई देश इतना मूरख कैसे हो सकता है उसके नीती निर्माता जहां एक तरफ पाकिस्तान ताइवान चीन के इस जंग में खूद गया है तो वहीं दूसरी तरफ आमेरिका ने अब भारत के पहाडों पर क्यों उतार दी है अपनी सेना क्या इस चीन ताइवान के टेंसन के बीच भारत और चीन के बीच भी कुछ चल रहा है जहां अमेरिका कूद रहा है जानेंगे क्या कुछ है मामला जियो पोल्टिक्स में इस वक्त धमाल बचा हुआ है आए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से रूस युक्रेन की लडाई अब समझ लीजिए कि यह पुरानी हो चिकी है वो यू दूधर चल रहा है और अब रूस फाइनली न ताइवान और चीन के बीच ताइवान को घेर लिया है और जो एक माचिस की तीली बारूद में फेकने का काम अमेरिका ने कर दिया है और ताइवान में पेलोसी की यात्रा उसी घटना को मानी जा रही है क्योंकि अगर जिन्पिंग इस वक्त नहीं भी चाहेगा तो भी जि 30-21 फाइटर जेट अंदर गुश रहे हैं ताइवान के अब कहीं पर अगर मिसाइल अटेक हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं होगी पर चीन और ताइवान के इस जगड़े के बीच जहां सबसे पहले रूस कुदा और रूस ने ये कहा कि हम बिलकुल भी अमेरिका के अमेरिका ने एक युद्ध भड़का दिया यहां पर युक्रेन के साथ हमारा युद्ध भड़का दिया और अब अमेरिका ताइवान में युद्ध भड़का रहा है ताइवान और चीन को लड़ा रहा है मतलब हर जगा अमेरिका एक नए नए युद्ध को खड़ा कर रह रूस से पहले भी रूस ने यही बैयां दिया था और पहलों स negócio मुँए कि पाकिस्तान ने तहकी अमेरिका IMF से लोन दिलवाने में मदद करे तब पाकिस्तान के एंटेरियर मिनिस्टर का क्या कहना है वो कहना है कि नहीं नहीं हम तो इसमें बिल्कुल भी सामिल नहीं है क्या हमारे इलाके से पाकिस्तान के इलाके से ड्रोन उड़के गया था हमारे इलाके से उड़कर बिल् मामले में अब अमेरिका से ये डील हुई या नहीं हुई ये तो बाद में पता चलेगा आए में फ्रिलीज कर देता है बड़े फंड को तो थोड़ा सकतो जरूर जाएगा कि सायद ये डील हुई है पर पाकिस्तान पर पक्का भरोसा है वो इस तरह की डील कर सकता है क्योंकि उनकी प्रजाती एकदम से अलग है उस प्रजाती में बिनपेंदी के लोटे वाला हाल होता है कभी इदर कभी उदर खैर पर चीन मामले में पाकिस्तान कूदेगा ये थोड़ा सा अजीब जरूर लग रहा है अगर भारत चीन का मामला होता तो वो कूद जाता इसमें कोई पाकिस्तान के मामले में और पेलोसी की यात्रा को लेकर जो बयान दिये अमेरिका ने नहीं सोचा होगा कभी कि पाकिस्तान इस तरह के बयान देगा पाकिस्तान ने साफ कहा कि हम चीन के वन चाइना पॉलिसी का समर्थन करते हैं और ये बात किसी और ने नहीं बलकि पाकिस इस्तिती हो रही है ताइवान इस्ट्रेट में यह हम इसको लेकर बहुत चिंतित हैं यहां के सांती और इस्थीरता पर बहुत गंभीर परभाव पड़ेगा पहले से ही यूकरेन संघर्स के कारण एक बड़ा इस्तिती खराब हो चुका है बुकमरी की इस्तिती आ चुकी है अंतराष्ट ये खाद और इनर्जी में सेक्टर में बहुत ज़्यादा गिरावट है एक और संकट दुनिया नहीं उठा सकती है दुनिया की सांती सुरच्छा अर्थववस्था के बहुत निगेटिव परिनाम होंगे इसलिए इस समस्या का समाधान चीन और ताइवान को क करना चाहिए और ये यूएन के चार्टर के कोडिंग होना चाहिए यूएन के चार्टर के तहत होना चाहिए वैसे आपको बता दें पाकिस्तान का इस तरीके से एकदम से खुल्लम खुला बयान देना पाकिस्तान को बहुत महंगा पड़ने वाला है इसलिए मैंने यह एक एहसान को चुका रहा था और यह एहसान क्या था चीन का एहसान था कि कस्मीर मामले को लेकर यूएन में बहुत जगह चीन ने समर्थन किया है पाकिस्तान का इसलिए पाकिस्तान खुले आम चीन के समर्थन में आ गया पर पाकिस्तान यह बूल गया कि इस वक्त पूरी भी मरोड सकता है अमेरिका आने वाले समय में इसके परिणाम आपको देखने को मिल जाएंगे भारत के लिए ये एक बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान ने खुलम-खुला चीन का समर्थन कर दिया ताकि दुस्मन का दुस्मन दोस्त होता है वाली नीती और ज्यादा निकल कर आ रही है कि कहीं न कहीं अपना गुस्सा चीन जरूर निकालेगा चीन भारतिय सीमा पर भी इस गुस्से को निकाल सकता है क्योंकि जिन्पिंग को अपनी ना किस वक्त उंची रखनी है जिन्पिंग को यह दिखलाना है कि नहीं हम ताकतवर हैं अब जनता के सामने जिन्पिंग की बहुत बड़ी बेज़ती हो गई है पेलो सी आई और गई और अपने साथ जिन्पिंग की इस जत्वी लेके चली गई अब समस्या यह है कि जिन्पिंग किस तरीके से अपने आपको बचाए या तो ताइवान पर हमला कर दे ताइवान पर हमला होने का मतलब ह हो सकता है अमेरिका इस हमले में डायरेक्ट कुद जाए यहां एक फुल स्केल वार की टेंसन है हो सकता है भारत के बॉर्डर पर भी यह टेंसन बढ़ाने की कोसिस करें लेकिन इसने अभी देखा है कि तेवर भारत के बदल गए हैं पहले चीनी फाइटर जेट सौटी दिया क तक करते थे पर अब कथीत तौर भारती वाउद यहीं काम कर रही है जिसको ने कर चीन शिकायत कर रहा है जो फाइटर जेट // शंटर के से लिया शिवें और इसाइब यह ङ संभार कर रहे हैं यहे यहीं मुधर कर पार लें से 전वाने Man. अभी तो प्लांड है 14 से 31 अक्टूबर के लिए लेकिन कहा जा रहा है कि इस एक्सरसाइज को पहले भी किया जा सकता है दरसल परवतों पे लड़ाई के मामले में भारतिय सेना का कोई जवाब नहीं है इसलिए ऐसे जगह को चुना गया है जो 10,000 फिट से उपर है और यहां पर दोनों की सेनाए लगातार युद्धा भ्यास करेंगी मतलब पहाड पर युद्ध लड़ने के लिए ट्रेनिंग ले रही है मेरी की सेना भारतिय सेना से वैसे इन सब मामले में आपकी क्या रहा है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के साथ